अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। आज हम class:6th का चैप्टर नंबर 11 पढ़ेंगे, light, shadows And reflections. ये आपकी science बुक का चैप्टर है। तो आपने, अ, एक बात नोटिस की होगी, हम अपने इर्द गिर्द इतने सारे, अ, मतलब ऑब्जेक्ट्स देखते हैं, बहुत सारे कलर्स देखते हैं, रेनबो देखते हैं, मतलब हर कोई चीज़ जो आप स्कूल से लेके घर तक देखते हो, बसेस, कार, साइकिल, पेड़ पौधे, जानवर या फ्लावर्स, वो कैसे आप देख पाते हैं? अगर आप उन, उन्हीं ऑब्जेक्ट्स पे दिन में देख, रात को देखोगे तो आपको वो क्या दिखेंगे? बिल्कुल रात की तारीकी में अगर आप एक बस की तरफ देखोगे आपको वो नहीं दिखेगी। तो कौन सी ऐसी चीज़ है जो हमें उनको देखने में हेल्प करती है? ऑब्जेक्ट्स खुद हेल्प करते हैं या कोई और चीज़ देखने में हेल्प करती है? अगर आपको रात को कुछ देखना होगा, आप टॉर्च लेके चलते हैं या आपको कैंडल या कुछ और साथ उठाना पड़ता है जिससे आप वो देख पाओगे। तो बेसिकली आप ऑब्जेक्ट्स उनकी वजह से नहीं देखते हो। हाँ, कुछ है वो मैं आप, भी आपको बताऊंगा। आपको उसके लिए लाइट चाहिए जो आपकी आंखों पे पड़ती है, फिर आप उस ऑब्जेक्ट को, इस, इसी चीज़ को देख पाते हो। लाइक हम घर में लैंप जलाते हैं, लैंप या सन है, जो चीज़ें अपनी लाइट खुद देते हैं, लाइक सन है या अभी, अ, हमारे रूम में बल्ब है, उनको हम कहते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स। और जो चीज़ें अपनी लाइट खुद ना दे, किसी और की लाइट दे, उनको हम नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। लाइक मून है, जो सन है, सन आफ्ताब, वो अपनी लाइट खुद देता है और उसकी लाइट जब मून पे पड़ती है तो वो भी शाइन होती है। तो मून सन की लाइट यूज़ करती है, तो उसको हम नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहेंगे। ठीक है। तो इसी तरह से कुछ चीज़ें हैं, लाइक चेयर है या आपका टेबल है, आपके जूते हैं, उन पे वो अपनी लाइट नहीं देते हैं, उन पे जब कोई और लाइट पड़ती है सन की या टॉर्च की, फिर वो लाइट देते हैं, तो उनको हम नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। ओके, तो उन ऑब्जेक्ट्स में से लाइक जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं उनके तीन टाइप्स होते हैं ऑन द बेसिस ऑफ उनमें हम कैसे देख पाते हैं। एक टाइप के ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिनके आर पार हम देख सकते हैं आराम से, लाइक शीशा है, ग्लास, उनको हम ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। और एक चीज़ है जिनके, जिनके आसपास हम बिल्कुल नहीं देख सकते, लाइक वुड है, वुड का कोई मतलब लकड़ी पीस वगैरह, उनको हम ओपेक ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। और कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं जिनके बीच हम देख सकते हैं लेकिन क्लियरली नहीं, लाइक कोई पेपर शीट होगा, वो बटर पेपर, या कोई ऐसा शीशा होगा जिनके आर पार हम पूरा अच्छे से नहीं देख सकते, तो उनको हम ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। आप अपने आर अगर इर्द गिर्द देखेंगे आपके पास बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स हैं, लाइक पेंसिल है, उसके आर पार हम नहीं देख सकते, वो क्या है? ओपेक। रबर बॉल ओपेक है। राइटिंग पेपर, अगर वो आपको देखना पड़ेगा कौन सा राइटिंग पेपर है, ऐसे ही शीशा क्या है, तो आप इसका लिस्ट एक बनाएंगे, उसके हिसाब से आप बोलोगे फिर कि ट्रांसपेरेंट कौन है, ट्रांसल्यूसेंट कौन है और ओपेक कौन है, डिपेंडिंग ऑन लाइट किस में कितनी जाती है, ठीक है। अब जो ओपेक ऑब्जेक्ट्स हैं, जब उनका क्या है, जब उन पे लाइट पड़ती है तो लाइट आर पार नहीं जाती, लाइट रुक जाती है। आप अगर अपना हाथ सामने करोगे किसी चीज़ पे तो आपके हाथ पे लाइट रुक जाएगी। जब लाइट रुक जाएगी तो पीछे की तरफ से एक शैडो बन जाती है उस चीज़ की। सपोज़ आप आ, क्या करोगे, आप अगर सन में बैठोगे खुद तो आपकी शेडो पड़ जाती है। क्यों? क्योंकि आप लाइट आपके आर पार नहीं जाती है। अगर आप एक शीशा रखोगे अब लाइट में तो उसकी शेडो नहीं बन बनेगी, क्योंकि लाइट बिल्कुल उसके आर पार जाके नीचे गिरती है। तो शेडो क्या है? शेडो ओपेक ऑब्जेक्ट्स की बनती है। फिर शेडो उसी चीज़ का एग्जैक्टली लाइट ब्लॉक होने की वजह से वो ब्लैक एक उस बिल्कुल सेम ऑब्जेक्ट की तरह एक शक्ल बन जाती है, ठीक है। अब लाइट सोर्स कहाँ पे हो, लैंप कितनी दूर हो, सन कैसे किस पोजीशन में हो, उस हिसाब से शेडो या लंबी बनती है या छोटी बनती है। आप एक्सपेरिमेंट करेंगे अपनी एक अपनी शेडो या किसी चीज़ की शेडो को आप ड्रॉ करना। अगर अपनी शेडो हो तो किसी फ्रेंड को बोलना उसको ड्रॉ करे किसी शीट ऑफ पेपर पे या इसी ज़मीन पे, तो आप देखना कैसे बन जाती है वो, एग्जैक्टली आपकी तरफ ही, आपकी तरह ही होगी वो, ठीक है। अपने हाथ से आप, आपका हाथ भी ओपेक है, आप अपने हाथ से जब घर में देखते हो आप अपने वॉल पे डिफरेंट टाइप के वो जानवर बना सकते हो अपने हाथ की शेडोज से। जब आप एक हाथ एक शक्ल बनाओगे उस पर लाइट पड़ेगी, पीछे से उसकी शेडो बनेगी, ठीक है। तो ये शेडो किसी स्क्रीन पे बनती है, लाइक घर के आपके ग्राउंड पे, ग्राउंड एक स्क्रीन होता है उसकी उस उस बेसिस पे, या घर का एक वॉल होता है या बिल्डिंग होती है या कोई स्क्रीन होती है, उस पे शेडो बन जाती है। शेडो से हमें इंफॉर्मेशन मिलती है कि ऑब्जेक्ट की शेप कैसी है, ठीक है। अगर आप देखोगे कोई ट्री दूर से उसकी शेडो बनेगी तो आपको पता चल जाएगा ये इसकी शेडो कैसी है। तो अब इस शेडो के बेसिस पे हम क्या करते हैं, हम कैमरा यूज़ करते हैं। कैमरा में भी एक sort of type of shadow ही बन जाती है जिस जिसको वो कैप्चर करता है। इसी तरह का एक कैमरा है pin hole camera. Pin hole camera में क्या करते हैं, हम एक बॉक्स लेते हैं, उसको छोटा सा होल करते हैं आगे से, फिर दूसरा बॉक्स भरते हैं, उसमें एक स्क्रीन जैसी बनाते हैं और दू कुछ ऑब्जेक्ट्स की जो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट हो, लाइक सन है या सन की लाइट किसी पे चीज़ पे पड़ती हो, तो उनको हम कैप्चर करते हैं, उनकी हम देखते हैं शक्ल कैसी है।
अगर आपको आपका नेचर में एक पिन होल कैमरा है, जब आप जब ट्रीज़ होते हैं उनके लीव्स के बीच छोटी छोटी जो जगह होती है उनमें से जब लाइट निकलती है तो आप देखोगे नीचे ग्राउंड पे बन जाती हैं, छोटे छोटे डॉट्स बन जाते हैं, बहुत शार्प डॉट्स। वो छोटी छोटी इमेज होती हैं सन की, गोल गोल छोटे छोटे डॉट्स, बहुत शार्प। तो ऐसे ही हम डिफरेंट शम्मा वगैरह उनकी इमेज बना सकते हैं। तो जो सन की लाइट है वो ज़मीन तक कितने टाइम में पहुंच जाती है? वो आठ मिनट लगते हैं उसको सन से ज़मीन तक आने तक। कितनी स्पीड से वो आती है? Three lakh kilometre per hour की स्पीड से आती है सन की लाइट यहाँ पे। ओके, तो अगर आप घर पे भी पिन होल कैमरा बनाने की कोशिश करोगे, आपकी science बुक पे दिया गया है कैसे बनाते हैं पिन होल कैमरा, आप उससे भी ट्राई कर सकते हैं। फिर आप देखोगे डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स के डिफरेंट ये शक्लें वगैरह। अब आप देखोगे एक और चीज़ है, shadows तो हमने देखी कैसे बनती हैं। अब एक और चीज़ है, आपने घर में देखा होगा मिरर। मिरर क्या है? मिरर एक ऐसी चीज़ है जिसमें आपको बिल्कुल अपनी या किसी चीज़ की क्लियर रिफ्लेक्शन, बिल्कुल डिटो इमेज मिलेगी। आप शीशा देखते हैं घर में, आपको अपना आप बिल्कुल दिखता है क्लियरली। तो जैसे आप खड़े होंगे थोड़ी सी मतलब लेफ़्ट राइट उल्टा हो जाएगा, बट एज सच खड़ा देख के आप बिल्कुल डिटो अपनी इमेज देख पाओगे। अब वो आपकी रिफ्लेक्शन होती है। क्या होता है ऐसे कि आप पे जब लाइट पड़ती है वो फिर मिरर पे पड़ती है, उसमें आपकी इमेज बन जाती है, फिर वो रिफ्लेक्ट होती है। आपने आपने देखा होगा।